नॉर्थ बॉम्बे का सर्वजनीन दुर्गा पूजा पंडाल अपने छिहत्तरवें साल में प्रवेश कर गया है। यहाँ पर लगातार पिछले 75 सालों से माँ दुर्गा की स्थापना की जाती है और बड़े धूमधाम से नवरात्रि सेलिब्रेट की जाती है। सर्वजनीन दुर्गा पूजा पंडाल काजोल और रानी मुखर्जी के परिवार और समिति के द्वारा लगाया जाता है और हर साल की तरह इस साल भी यहाँ पर माता की घट स्थापना हो चुकी है। पूजा समिति ने बताया है कि इस साल का उत्सव थाई मंदिरों की समृद्ध संस्कृति, कला और आध्यात्मिकता का जश्न मनाते हुए एक अद्वितीय होने वाला है। घट स्थापना के मौके पर काजोल भी नजर आई। इस दौरान वह येलो कलर की साड़ी पहने हुए काफी खूबसूरत लग रही थी। हर साल की तरह इस साल भी पूजा का दायित्व Sharbani Mukherjee के ऊपर था, तो वहीं Dev Mukherjee अपने पूरे परिवार के साथ पूजा पंडाल में मौजूद थी। इस बार भी Sumona Chakravarti दुर्गा पूजा में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रही है। घट स्थापना के मौके पर वो सिंपल सा सूट पहने हुए नजर आई। पूरे साल भर में नवरात्रि एक ऐसा मौका होता है जब मुखर्जी परिवार साथ में नजर आता है और काफी धूमधाम से यहाँ पर पूजा अर्चना की जाती है। घट स्थापना के मौके पर रानी मुखर्जी तो नजर नहीं आई, लेकिन काजोल, उनके चाचा Dev Mukherjee और बाकी के लोग दिखाई दे रहे हैं। नॉर्थ बॉम्बे सर्वजनीन दुर्गा पूजा समिति ने कहा कि इस साल की दुर्गा पूजा के लिए थाई मंदिरों की थीम थाईलैंड के मंदिरों में पाए जाने वाले समृद्ध और अलंकृत डिजाइनों से प्रेरित है। कला निर्देशक किरण ने पांडाल में थाई सौंदर्य शास्त्र को शामिल किया है। इस साल यहाँ पर कई सारे सिंगर भी परफॉर्म करने आने वाले हैं, जिनमें सोनू निगम, शान, मिक्का सिंह और कई कलाकारों द्वारा लाइव प्रदर्शन किया जाएगा। आपको बता दें, नॉर्थ बॉम्बे सर्वजनीन दुर्गा पूजा समिति की स्थापना 1948 में हुई थी और इसके संस्थापक सदस्य शशधर मुखर्जी थे, जो कि Dev Mukherjee के पिता और Ayan Mukherjee के दादा हैं। इनके अलावा इसमें अशोक कुमार, किशोर कुमार, बिमल रॉय, हेमंत कुमार, एस डी बर्मन, जॉय मुखर्जी, प्रदीप कुमार, राम मुखर्जी और ऐसी कई हस्तियां शामिल थीं। इस साल के पंडाल के डिजाइन में भी थोड़ा चेंजेस किया गया है। पूजा करने वालों के लिए स्टेज थोड़ा ऊपर और फोटो खिंचवाने वालों के लिए स्टेज थोड़ा नीचे की तरफ रखा गया है, क्योंकि हर साल हम देखते हैं यहाँ पर पूजा करने और फोटोज क्लिक करवाने के दौरान काफ़ी हौच-पौच हो जाता है और इस बार इस बात को ध्यान में रखा गया है। दुर्गा पूजा पंडाल समिति कहती है, माँ दुर्गा का आशीर्वाद लेने के लिए हम अपनी पूजा में सभी का स्वागत करते हैं। इस दौरान वहाँ आने वालों को सम्मानित महसूस कराने के लिए कतार में प्रतीक्षा करते समय मुफ्त पानी उपलब्ध कराया जाता है। साथ ही वातानुकूलित प्रतीक्षा क्षेत्र में पूरे अनुभव के दौरान आराम भी सुनिश्चित किया जाता है। नॉर्थ बॉम्बे सार्वजनिक दुर्गा पूजा समिति के Dev Mukherjee कहते हैं, इस साल यहाँ का दुर्गा पूजा पंडाल और भी ज़्यादा बड़ा, बेहतर और भव्य होने वाला है। इस साल यहाँ पर माता जी की प्रति मुकुट के बिना मूर्ति 17 फीट की प्रभावशाली ऊंचाई पर खड़ी है, जिसकी लंबाई 30 फीट है। इस बार इस मूर्ति का वजन 3 टन से अधिक है और विसर्जन की प्रक्रिया के दौरान फॉर्कलिफ्ट और क्रेन का उपयोग किया जाता है। विसर्जन से पहले प्रतिमा 7 फेरे भी लेती है। तो दोस्तों, आपको घट स्थापना के ये वीडियोस कैसे लगे हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। सार्वजनिक दुर्गा पूजा पंडाल के और भी वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें gajab khabre.